हां जी दोस्तों तो कैसे हैं आप लोग इस वीडियो में दोस्त हम आपसे बात करने वाले हैं बहुत important topic के बारे में अगर आप एक ITI के student हैं तो आपको किस trade से ITI करनी चाहिए ताकि आगे चलके आपको government job पाने में बहुत आसानी हो और इस वीडियो में हम top 5 ITI के ऐसे trade के बा ITI किये हैं तो आपको government job future में मिल सके तो दोस्तों इस वीडियो को आगे बढ़ाते हुए आप देख रहे हैं हमारा चैनल पांडेजी टेकनिकल अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को like and share करना बिल्कुल भी ना भूलेगा तो चलिए दोस्त अपने वीडियो को start करते हैं यहां पर आप देख पा रहेंगे कि some of the best trade list ITI के लिए जो कुछ ऐसे ITI trades हैं जो best है उनकी list यहां पर लिखी गई है कि some of the best ITI trade list यहां पर सबसे number one पर आता है electrician जहां दोस्तों अगर आपने electrician में सबसे पहले जो है वो electrician आता है number one पर ठीक है तो अगर आपने electrician में ITI किया है तो आपके लिए बहुत ज़्यादा जो है वो best है यह electrician trade क्योंकि इससे बहुत ज़्यादे vacancies आती हैं किसी भी सेक्टर में government job के किसी भी सेक्टर में जैसे railway हो गया और भी बहुत सारे ऐसे छित रहें जिसमें आपको electrician से vacancies आती हैं government job के बहुत सारे government job का form apply करना होगा और maximum percentage chances हैं आपके कि आपको government job में selection मिल जाया नेक्स्ट दोस्तो है आपका computer operator computer operator के भी लिए जो है वो government job की vacancies काफी जादे आती हैं पर यह आपको government job की vacancies computer operator और electrician trade में देखने को मिलती हैं तो अगर आपने computer operator trade से ITI किया है तो आपके लिए ब बहुत जादा बहतर है ठीक है तीसरा तो आता है तीसरा जो trade सबसे best आता है वो है diesel mechanic diesel mechanic से अगर आपने ITI किया है तो आपके लिए भी काफी जादा जो है वो अच्छी बात है और आगे चलके आपको government job पाने में बहुत आसानी होगी क्योंकि हर एक साल आपको इन सभी trade में जो है वो government job की vacancies आती नजर आती होंगी और काफी जल्दी और काफी जो है वो extra percentage chances है कि आपका government job में selection हो जाया अगर आप इन सब trade से ITI किये हुए है तो next है दोस्तों आपका wireman wireman जो है वो एक ITI के trade है जिसके माद्दम से government job की vacancies काफी जादे आती है और last है जो की बहुत popular trade है feeder feeder से भी अगर आपने ITI किया है तो आपको government job में selection पाने से कोई नहीं रोक सकता क्योंकि इन सब trade में per year जो है one year के जो बात है वो हर साल आपको vacancies देखने को मिलती है निकी per year आपको vacancies यहाँ पे देखने को मिलेंगी इन सब trade में ठीक है तो अगर आप नहीं किये है इन top 5 trade से अगर आप और ITI किये है top 5 में से किसी एक trade से तो आपके लिए maximum possibility बनती है कि आपको government job future में मिल जाएगी ठीक है आपको थोड़ी बहुत मेहनत करनी पड़ेगी बाकी जो है वो सारा trade के उपर depend करता है अगर आपने best trade का selection पहले ही कर लिया तो आपके लिए बहुत ही ज बहुत जादा dangerous हो सकता है तो ये सब चीजे पहले select कर लीजिए और उसके बाद से trade को fill कीजिए और उसी trade से आप जादा से जादा courses को हासल कीजिए जिस trade से vacancies काफी आती है government sector में I hope आपको ये video काफी अच्छा लगा होगा and अगर आप diploma पे भी ऐसे ही videos देखना चाहते हैं क कि कौन सा trade diploma के लिए best है government job के लिए तो हमें comment करके जरू बताईएगा इस video को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद